नमस्कार, मैं सूरज कुमार झा, बिहार दैनिक न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत करता हूं। अभी हम मौजूद हैं खैरी खुटाहा पंचायत में और चुनावी यात्रा पे हैं, लगातार चुनावी यात्रा पे हैं और हम यहाँ पे जनता के बीच आए हैं, जनता से बात करेंगे, जानेंगे जो कितना विकास हुआ है, क्या विकास हुआ है और अभी जो चुनाव है विधान विधायक जी के लिए, एमएलए पद के लिए जो चुनाव है, तो इस क्षेत्र में कौन से कैंडिडेट हैं और किनको सपोर्ट करेंगे, क्यों सपोर्ट करेंगे। तो यहाँ के जो भी हमारे जनता हैं और जो भी हमारे मित्र बंधु हैं, बारी बारी से सबसे हम मिलेंगे और सबसे राय लेंगे जो उनके दिल में कौन सी पार्टी के लिए जगह है और कारण क्या है जगह रहने का, क्यों पसंद करते हैं नेता को और कितना विकास हुआ है। तो सबसे पहले क्या नाम है सर आपका?
प्रवीण कुमार।
प्रवीण कुमार जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। प्रवीण कुमार जी जी हम आपसे जानना चाहेंगे जो अभी जो पंद्रह साल की जो सुशासन जी की सरकार रही है, सुशासन सरकार रही है, तो उसमें आपके क्षेत्र में सूबे में कितना विकास हुआ है और किस क्षेत्र में विकास हुआ है?
हम लोग के क्षेत्र में जो ये अलौली विधानसभा है और हम लोग का पंचायत पड़ता है छिलकौरी ग्राम पंचायत, वहाँ ना स्वास्थ्य का कोई व्यवस्था है, हॉस्पिटल का कोई व्यवस्था है, शिक्षा स्कूल का जो स्थिति है वो बदतर चरम सीमा पर है और बेरोजगारी का समस्या बहुत ज़्यादा है। इसलिए हम लोग इस बार जाति पाति से उठकर बेरोजगारी के मुद्दे पर रोज़गार को रोज़गार के क्षेत्र में वोट करने जा रहे हैं और यहाँ से आरजेडी के प्रत्याशी रामवृक्ष सदा को भारी मतों से हम लोग जिताने जा रहे हैं।
इनका कहने का मतलब हुआ जो मतलब इस बार हम जात पात नहीं देख रहे हैं और जो है महागठबंधन की ओर इनका झुकाव है, राजद के सपोर्ट में जाएंगे। तेजस्वी जी की का जो मतलब कहना है, जो दस लाख बेरोजगार को, युवाओं को रोजगार देने की जो वादा की है तेजस्वी सरकार ने, तेजस्वी जी ने, उनके सपोर्ट में जाएंगे।
और युवा सरकार बना रहे हैं।
तो हम और भी हमारे भाई हैं, सबसे भैया सबसे पहले तो आपका क्या नाम है?
चितरंजन कुमार सोनी।
अच्छा, कौन से पंचायत से हैं आप?
ये छिलकौड़ी पंचायत से हैं।
छिलकौरी पंचायत से हैं आप। तो आपको क्या लगता है जो विकास हुआ है कि क्या है, सिर्फ विकास के नाम पे ढकोसला है या सही में विकास हुआ है?
आप तो देख ही रहे हैं विकास कितना हुआ है। जहाँ तक विकास की बात है कि विकास तो बहुत ही बेहतर है। जहाँ तक नीतीश जी का जो शासन रहा है, विकास का कोई है ही नहीं। नल और जल वाला को जो बात चल रहा है, वो नल जल में तो जो हुआ वो तो आप देख ही रहे हैं।
क्या हुआ सर नल जल में क्या हुआ, क्या बताना चाहते हैं आप जो नल जल में क्या हुआ? आप बताएंगे तो हम समझेंगे, चाहे जनता समझेगी, जागरूक होगी। तो हम आपसे खुल के बात करना चाहेंगे, जो नल जल में क्या दिखा आपको?
नल जल जहाँ तक की बात है, नल जल जैसे कि अब खुदाई हो चुकी है, लेकिन घर तक पहुँच ही नहीं पाई है।
मतलब नल जल का प्रोसेस हो गया, बिल पेपर पे बन रहा है और ग्राउंड पे जाने के बाद मतलब गांव में एक घर, दो घर, पांच घर में अगर नल पहुंची हो तो पहुंची।
नल है और जल का पता ही नहीं है।
मतलब नल की व्यवस्था हो गई, जल की कोई।
जल नहीं है।
घर घर चले गए हैं लेकिन अभी तक पानी की व्यवस्था नहीं आई।
तो आपका क्या नाम हुआ भैया?
राम उदय यादव।
हाँ, तो क्या लगता है जो इस बार किसकी सरकार बनेगी, आप किसको सपोर्ट करेंगे?
तेजस्वी सरकार बनेगी इस बार।
क्यों बनेगी तेजस्वी सरकार?
ये युवा है, इसको बनाना है, ठीक है, रोजी रोजगार बढ़ेगा, दस लाख बोले युवा का नौकरी बनेगा और जितना व्यवस्था है वो करेगा।
तो आपका सपोर्ट आपके क्षेत्रीय मतलब क्षेत्र के जो कैंडिडेट हैं महागठबंधन के, शायद रामवृक्ष सदा जी हैं, तो आप महागठबंधन के साथ जाएंगे तो रामवृक्ष सदा जी को इनको सपोर्ट करना पड़ेगा और ये करेंगे इनके कहने के अनुसार। भैया आपका क्या नाम है?
मिस्टर वरुण कुमार।
अच्छा, कहाँ के हैं सर, कौन से पंचायत?
बहादुरपुर पंचायत से बिलोंग करते हैं।
अलौली विधानसभा क्षेत्र।
अलौली अलौली विधानसभा क्षेत्र में पड़ता है।
अच्छा, तो आपके हिसाब से क्या स्थिति है विकास की?
विकास की स्थिति कहा जाए तो बद से बदतर स्थिति है। आ, हमारे पंचायत की स्थिति आप जाके देख सकते हैं, करीब तीस साल से अभी तक रोड टूटी हुई है। आ, रोज आदमी का आवागमन तो पूरा ठप हो गया पूरे फरकिया वासी का, और आज तक कुछ भी नहीं हो पाया। हम लोगों ने रोड का के लिए चुनाव से पहले जाम भी किए, लेकिन उसके बाद भी कोई सुनवाई नहीं हो पाया। आचार संहिता लागू हो गया, प्रशासन कहने लगे अभी भैया बंद कर दो, आचार संहिता है, सबको अंदर डाल देंगे। इसलिए हम लोग भी युवा कुछ सोच समझ के गार्जियन से पूछ के हम लोग बंद कर दिए फ़िलहाल। लेकिन मेरा लड़ाई चलता रहेगा, जब तक रोड नहीं बनेगी तब तक मेरा लड़ाई चलता रहेगा।
तो इस बार आपका सपोर्ट किसको रहेगा और क्यों रहेगा?
मेरा सपोर्ट कहा जाए तो हम तो रामवृक्ष सदा जी को सपोर्ट करेंगे। हमारे <laughs> अलौली प्रखंड के विधानसभा क्षेत्र में प्रत्याशी हैं राष्ट्रीय जनता दल की, मैं उन्हीं को सपोर्ट करूंगा। जी।
तो क्या कारण है उनका सपोर्ट करने का, कारण क्या है, हम वो जानना चाहते हैं।
हमारे क्षेत्र का विकास नहीं हो रहा है और नीतीश जी जो कर रहे हैं वो तो देख ही रहा है, रोड पर हर चीज़ बंद है, इसलिए हम तो तेजस्वी जी के साथ हैं।
इनका कहने का मतलब है जो परिवर्तन की ओर जाएंगे और जो ये भैया कह रहे हैं हमने प्रयास किया है, ये जो मुख्य मार्ग है यहाँ से छिलकौरी का और अलौली का, ये जो सॉरी अलौली टू बखरी का जो मार्ग है शायद यही है।
अलौली टू बकरी का मुख्य मार्ग, मुख्य मार्ग।
मुख्य मार्ग में स्थिति जो है काफ़ी जर्जर है।
और पानी से परेशान है, रोड की स्थिति काफ़ी गंभीर है, ख़राब है। इन्होंने प्रयास किया, लेकिन एक आम जनता क्या कर सके, कितना प्रयास करे सके, क्योंकि घर पे गार्जियन होते हैं, परिवार होता है, तो हम वो नहीं कर सकते हैं जो जिनके पास पद होता है वो कर सकते हैं। तो इसीलिए इनका सपोर्ट इस बार राजद की ओर है, महागठबंधन की ओर जाएंगे और ये रामवृक्ष सदा जी को लोकल लीडर के रूप में सपोर्ट करेंगे, जिताएंगे। तो आपका क्या नाम है चचा?
महेश्वर सदा।
महेश्वर सदा जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। क्या कहाँ घर है चचा आपका?
सोनमनकी।
अच्छा, सोनमनखी के आप रहने वाले हैं। तो क्या करते हैं आप जीविकोपार्जन के लिए, भोजन कैसे चलता है आपका? सबसे पहला सवाल।
दुकान चल रहा है, देखिए
क्या चीज़ का दुकान है आपका?
नाश्ता बिस्कुट का।
अच्छा, चाय बिस्कुट का कितना कमा लेते हैं भर दिन में?
जो कहाँ भी मंदी चल रहा है वही डेढ़ सौ सौ सौ।
सौ डेढ़ सौ रुपया होता है, तो सौ डेढ़ सौ रुपया में गुजर हो जाता है आपका?
गुजर कहाँ हो रहा है।
तो हम आपसे मिलने आए हैं और आपकी राय लेने आए हैं, जो हमारी जनता कितनी तकलीफ में है हम वो दुनिया को दिखाने आए हैं। और बिहार पे चर्चा चलती है, जो हमने बिहार में विकास किया, बिहार में विकास की गंगा बही, तो वही देखने आए हैं। और हम हर एक गांव, हर एक पंचायत में जाते हैं, पता करते हैं जो विकास हुई तो कहाँ हुई। तो आपके क्षेत्र में आपको विकास दिखा कहीं, जो कहीं विकास हुआ है या नहीं?
कुछ नहीं विकास हुआ।
कुछ नहीं विकास हुआ है।
नहीं।
तो इस बार क्या करेंगे आप, इस बार किसके साथ जाना पसंद करेंगे और क्यों?
समाज जैते उन्हें जेबै।
समाज तो जिधर जाएगा उधर जाना ठीक है। चलिए, आप समाज के हैं, तो आपके अनुसार क्या लगता है जो कौन सी पार्टी अच्छी है, किसको वोट दिया जाए जो आपका कल्याण हो आपके समाज का?
सप्ताह तो रामचंद्र सदा हम ही लोग जिताए हैं।
रामचंद्र सदा
कुछ नहीं किया।
अब इस बार किसको चुनेंगे?
इस बार किसके तरफ झुकाव?
अपना दिल में नहीं किनका चिन्ह।
बोलने में डरना झिझकना नहीं है आपको, कोई कुछ नहीं।
के रामचंद्र सदा को देना है। हाँ।
किसके सपोर्ट में जाएंगे?
सरकार बदल रहा है। नहीं, नहीं।
मतलब इस बार आप राजद के साथ जाएंगे कि, कि लालटेन छाप में जाएंगे? और यहाँ पे राजद समर्थक, महागठबंधन के समर्थक ज़्यादा दिख रहे हैं। सोनमनखी में अभी हम मौजूद हैं, जो कि खैरी खुटा पंचायत में पड़ती है। हमारे साथ एक भाई और जुड़ रहे हैं, क्या नाम है भैया आपका?
लखन साहब।
लखन साहू जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर, आपका घर कहाँ है, कौन से? खैरीडीह के हैं। सोनमनखी खैरीडीह के हैं। तो क्या सोनमनखी खैरीडीह में विकास हुआ है?
विकास तो हुआ है, मगर थोड़ा बहुत अधूरा रह गया है। हम्म।
तो किस क्षेत्र में विकास हुआ है, हम आपसे जानना।
विकास देखिए सोनमनखी तक हुआ है, बाकी यहाँ से फरकिया चल जाइए उधर से पक्की रोड हो गया है और बाकी बीच में कच्ची है। लोग शहर से देहात आता है, ये देहात से शहर जाने के बारे में सोचता है।
मतलब कहने का मतलब है जो लोग प्रगति की ओर जाता है धीरे धीरे मतलब हाँ हाँ
मगर उधर देहात से ही
मतलब इनके कहने का मतलब है जो लोग देहात छोड़ के शहर में जाना पसंद करते हैं और शहर बनाना अपने आप को पसंद करते हैं, अपने गांव को, अपने ज़िले को, अपने सूबे को शहर बनाना पसंद करते हैं, जो प्रगति हो। लेकिन इनके कहने के अनुसार जो है यहाँ सीधा उल्टा चल रहा है। जो जो शहरनुमा स्थान था वो धीरे धीरे गांव के रूप में बदलता जा रहा है। रोड की स्थिति खंडर होती जा रही है या जो कुछ भी हो रहा है, बहुत तकलीफ में। तो अभी जो चुनाव है, तीन तारीख को चुनाव होना निश्चित है। बहुत सारी पार्टियां हैं मैदान में और बहुत सारे नेता हैं। तो हम जानना चाहेंगे पहले जो अगर विधायक जी एक बार बनते हैं तो आपके क्षेत्र में कितना आते हैं और कितना जनता के बीच रहते हैं?
विधायक जी तो जीत के जाते हैं, उसके बाद अबे नहीं करते हैं। अबरी उम्मीद है कि लालटेन पर हम जिता रहे हैं, उम्मीद है, भरोसा है कि वो दोबारा आने के कोशिश करेंगे और देखने के और ज़रूर करेंगे कि हाँ हम वहाँ से जीत के आए हैं तो फिर दोबारा जाएं या नहीं जाएं।
इनके कहने का मतलब है जो भी एक बार विधायक पद पे जीते हैं अभी तक दोबारा लौट के, जैसे अभी जनसंपर्क कर रहे हैं, हर एक दिन हर एक मोहल्ले में जाके, हर एक गांव में दस दस बजे रात तक, ग्यारह ग्यारह बजे रात तक जाके आदमी से मिल रहे हैं। विधायक बनने के बाद वही आदमी से मिलना या मतलब क्षेत्र में दिखते भी नहीं हैं। इस बार इनका भरोसा, इनके कहने का मतलब है जो हम इस बार भरोसा राजद के उम्मीदवार, महागठबंधन के उम्मीदवार रामवृक्ष सदा जी को दे रहे हैं, अपना मतदान करेंगे। जो वो उनको आना है तो आएंगे और जो भी विकास होना होगा करेंगे।
करेंगे, सही बात।
ठीक है। और हमारे साथ हैं यहाँ के, क्या नाम है भैया आपका? अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चाचा क्या नाम है आपका?
चमरू सदा।
चमरू सदा जी, चमरू सदा जी हमारे साथ जुड़े हैं। आप बुजुर्ग हैं, तो क्या लगता है जो गरीब गुरबा के लिए, दलित महादलित के लिए नीतीश जी के सरकार में क्या बेनिफिट है, कुछ फायदा मिला है?
क्या फ़ायदा मिलेगा? सब सरकार बन के जाता है बस अपना भुला जाता है।
तो अभी तो गांव में घूम रहे हैं, एक से एक उम्मीदवार घूम रहे हैं, तो अभी नहीं पूछते हैं उनसे कुछ आप?
क्या पूछेंगे हम?
आप आप जनता हैं, मालिक हैं।
देखिए सुनिए, अखनी उदन गराड़ी से लेकर के बांध पर देखिए कितना दशा खराब है।
तो इस बार का जो है नेताजी आते हैं, जब प्रचार में घूमते होंगे तो उस समय आप उनके सामने मुद्दा रखते होंगे ना, जो हमारे क्षेत्र का ये काम है जो नहीं हुआ है।
बहिष्कार किए।
हाँ
हम तो बहिष्कार किए कि भाई हमको रोड बनाइए, रोड रोड नहीं बनाइएगा तो वोट नहीं होगा।
हाँ, मतलब कहने का मतलब है आपने डिमांड किया था जो हमारी सड़क को बनाइए, नहीं तो हम वोट नहीं गिराएंगे, चने वोट नहीं होगा यहाँ पे। तो इस बार क्या लगता है जो किसके पक्ष में जाना पसंद करेंगे आप?
किसका देना है तो हमको एक बार देना है रामवृक्ष सदा को।
मेरा नाम कुंदन कुमार यादव।
कुंदन कुमार यादव जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। यादव जी, हम आपसे जानना चाहेंगे जो आपके क्षेत्र में कितना विकास हुआ, सबसे पहले तो ये बात।
विकास मेरे क्षेत्र में अभी तक कुछ नहीं हुआ है। एक सिर्फ पुल हुआ तो उसमें भी महागठबंधन और एनडीए और राष्ट्रीय जनता दल के साथ समक्ष हुआ था।
कब बनी थी ये पुल?
ये 2015 में उद्घाटन हुआ था, तेरह तेरह पंद्रह के बीच में।
2013 में। कहने का मतलब है जबकि मतलब राजद और एनडीए दोनों गठबंधन में थी, जदयू की सरकार और राजद की सरकार एक साथ बनी थी, तब यहाँ पे विकास के रूप में ये पुल का उद्घाटन हुआ था। उसके बाद कितना विकास हुआ उस पुल के बाद?
उसके बाद कुछ नहीं हुआ अभी तक।
उसके बाद इनके कहने का मतलब कोई विकास नहीं हुआ। तो अभी जो चुनाव है तो आप किसके सपोर्ट में जाएंगे, क्यों जाएंगे?
तेजस्वी यादव को सपोर्ट में है।
तो तेजस्वी यादव जी को आप सपोर्ट करेंगे तो क्यों करेंगे, कारण क्या है सपोर्ट करने का?
तेजस्वी यादव का सपोर्ट है मेरा करने का यही है कि कम से कम चेंज होना चाहिए, सरकार चेंज होना चाहिए। हाँ, युवा नेता है, कुछ भी कर सके युवा नेता।
इनके कहने का मतलब है जो विकास के लिए परिवर्तन जरूरी है, तो इस बार परिवर्तन करके देखते हैं। और सामने एक युवा नेता है तो युवा के कारण भी उनके तरफ रुझान है। और सबसे बड़ी मुद्दा जो है बेरोजगारी पर पहला बार सवाल उठाए हैं तेजस्वी जी, ये सबसे बड़ी मुद्दा है और इसके लिए जनता इनके साथ जाना पसंद करती है। जो है नीतीश जी के सरकार में है जो बिहार में पूर्ण रूपेण से शराब बंद है, तो हम शराब बंदी पे चर्चा करेंगे। क्या आपके क्षेत्र में शराब मिलती है या बंद है?
अभी तो मेरे क्षेत्र में ही घरे घर शराब बन रहा है।
कैसे बन रहा है शराब, कहाँ से बन रहा है?
महुआ शराब बन रहा है और देसी भी मिलता है तो अखन हज़ार रुपया के जी के, हज़ार रुपया के जी।
मतलब सभी प्रकार की जो देसी देसी शराब होती है या मतलब अंग्रेजी शराब जो आप जिसको इंग्लिश बोलते हैं वो भी मिलती है और धड़ल्ले से बिक रही है आपके कहने को। तो नीतीश जी तो कहते हैं जो शराब बंद है बिहार में,
बंद कैसे है सर? बंद तो यहाँ घरे घर और ज़्यादा उपलब्ध हो गया है।
तो कहाँ से आती है ये शराब?
ये दूसरे स्टेट से इंग्लिश शराब आते हैं और महुआ शराब जो है वो अपना घरे घर यूज करता है।
मतलब घर में भी बनता है तो इसमें पुलिस प्रशासन का क्या रोल है, हम आपसे जानना
जी। पुलिस प्रशासन इसमें कुछ नहीं करा, पुलिस प्रशासन का और कुछ मिल जाता है वो अपना चुपचाप रह जाता है।
ये जो नीतीश जी कहते हैं, ये जो नीतीश जी कहते हैं जो मैंने शराब बंद किया, बिहार शराब मुक्त है, तो कितना शराब मुक्त है बिहार?
तो घरे घर मतलब पुलिस मतलब भेजिए न कहाँ बनाता है, घरे घर भेजिए तब बुझेंगे। नहीं घरे घर आज जीत जाएगा आप परसों कहेगा नहीं बनते रहेगा तब कहाँ से होगा।
तब कहाँ से होतै? ओ घरे घर मतलब भेजतै अथी भेजतै तब ने चार्ज करतै। आँय? हाँ एखन वोट छै शुरू छै एखन वोट छै शुरू छै हँ ओकरा पिया पिया कऽ अपना वोट लए लेतै मतलब जीत जेतै फेर काम होते रहि जेतै। हाँ हाँ तऽ काम चालुए रहि
शराब शराबबंदी देखिए, कहने का मतलब है इनके जो भाई हैं जो हमारे बता रहे हैं, जो शराबबंदी सिर्फ कहने के लिए शराबबंदी है, बाकी घर घर शराब उपलब्ध है, घर घर शराब बंद है। हमारे साथ कुछ महिला जुड़ी हुई हैं, हम चाची से जानना चाहेंगे, क्या नाम है चाची आपका? नाम बताइए अपना।
चनिया देवी चनिया देवी।
चनिया देवी जी हमारे साथ जुड़ रही हैं, जो कि दलित महिला हैं। तो हम आपसे जानना चाहेंगे, जो जो नीतीश जी बोलते हैं शराब बंद है और महिला के फेवर के लिए महिला के कहने पर ही उन्होंने शराब बंद करवाया, तो कितना शराब बंद है और कितना पति आपके, चाहे मतलब घर में कोई अगर शराब पीते थे तो अभी शराब पी के आते हैं या नहीं?
हमर आरके बा अथी बाल बच्चा हमर मरद आर नहि पियै छै।
तो कितना विकास हुआ है? काम देखें आप, नीतीश जी के काम से आप संतुष्ट हैं? आपको या आपके समाज को कुछ फायदा मिला है इसमें?
एते जितेलियै नीतीश कुमारके किछु व्यवहार अथी विकास नहि देलकै हन बुझलियै? आ दारू बन्दो करबेलकै तऽ मिलते छै दारू। आ घरे घर बनिए रहल छै।
तो सरकार तो कहती है, नीतीश जी तो कहते हैं हम दारू बंद करवा दिए हैं बिहार में।
हँ तऽ आके देखियै ने पहिने घर घर चेक करतै तभिए ने कि दारू बन्द होलै कि चालू छै तकर बादे ने। अभी तऽ चलिए रहल
तो दारू दारू तो बिहार में ठेका बंद है, मतलब दुकान जो पहले लाइसेंसी होता था वो बंद है। तो अभी जो शराब मिल रही है, आ, अभी जो शराब मिल रही है तो कैसा शराब मिल रहा है? अपने से बनाते हैं लोग घर में?
बाहरसँ आबै छनि दारू। हँ बाहरसँ आबै छै महुआके दारू।
सर घरे घर मतलब पुलिस मतलब भेजिए तब बंद होगा ऐसे तो बंद नहीं होगा। घरे घर भेजिए। हाँ रुपया घूस ले लेता है प्रशासन उसको मतलब छोड़ देता है छोड़ देता है। जहाँ तक पुलिस घरे घर नहीं आएगा तब तक काम बंद नहीं होगा।
इनके कहने का मतलब है जो हर एक घर में शराब बंद है, हर अति हर एक घर में शराब मिल रही है। अगर सरकार या प्रशासन शराब बंद करना चाहती है तो घर घर घूम के आप प्रशासन पुलिस को भेजे, उसके बाद पता चलेगा जो शराब कहाँ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कुछ बोलेंगे चाचा आप? नहीं है। हमारे साथ जुड़ रहे हैं, क्या नाम है चाचा आपका?
विजेंद्र सदा।
हाँ, तो नीतीश जी के सरकार में आपको कितना फायदा मिला?
हमरा आरके तऽ किछु नहि फायदा भेल।
कोई फायदा नहीं मिला।
नहीं।
तो ये विकास की क्या स्थिति है यहाँ? स्कूल स्कूल जो सरकारी है तो उस सब की स्थिति कैसन है?
यहाँ यहाँ तो जानते हैं कि फरेल एरिया है। यहाँ तो पानी एरिया है।
हाँ?
तो नीतीश जी जो स्कूल और हॉस्पिटल अथी बनाए हैं, चाहे मतलब सरकार की जो सरकारी व्यवस्था है, तो उस सब की कैसी व्यवस्था है? अस्पताल अस्पताल का कैसा व्यवस्था है?
अस्पताल तो यहाँ नहीं है सरकारी कोई अस्पताल नहीं है।
कोई अस्पताल नहीं है यहाँ पे।
नहीं
तो आज इलाज के लिए कहाँ जाते हैं?
यहाँ तो प्राइवेट इलाज होता है।
प्राइवेट से जाते हैं, प्राइवेट में इलाज करवाने जाते हैं, यहाँ सरकारी संस्थान कोई नहीं है इलाज।
नहीं नहीं वो बात नहीं है।
अच्छा, पढ़ाई लिखाई का कैसन व्यवस्था है?
पढ़ाई लिखाई की तो सबे कमे भरोसा छै।
हाँ, मतलब कहने का मतलब क्या है, कमे भरोसा का क्या मतलब है?
यहाँ तो यहाँ ई जे फरकिया राज हुआ से भैंसी गाय के राज हुआ।
अच्छा,
वह यहाँ चरा के यहाँ यहाँ बसिंदा बनता है।
तो जरूरी नहीं है, जो जरूरी नहीं है फरकिया राज में सभी भैंसी चराएगा, तो सरकारी स्कूल और सुविधा जो भी है तो सबको मिलना चाहिए ना, सब आदमी को मिलना चाहिए, सबको अधिकार है पढ़ने का, लिखने का और आगे बढ़ने का।
तब सब एक न मिलना चाहिए तब ई जितना जितना बिहार है ना रोड पर लोग है सब सौंसे रोड पर सगरे ई तो टोपरी उपरी बंद है।
तो यहाँ जो इंदिरा आवास और शौचालय वाला जो है उस सब का कैसन फायदा मिला है?
वहाँ तो कुछ न फायदा भेटा अखनी शौचालय दिया कहाँ से फायदा भेटेगा?
शौचालय नहीं मिला है।
नहीं।
मतलब कितना करोड़ शौचालय बोले हैं जो मतलब केंद्र सरकार का भी है, राज्य सरकार का भी है, जो हमने इतना शौचालय बांटा, इतना इतना इंदिरा इंदिरा आवास बांटा, तो आपको क्या मिला?
हाँ। हमरा आरके तऽ कुछ नहि भेटलै हमरा आरके कानून छै इंदिरा आवासके कोन योजना छै इंदिरा आवास?
अभी जो चुनाव है आगामी तीन तारीख को चुनाव होना है, तो आप किसके पक्ष में जाएंगे और क्यों जाएंगे?
आँय?
इस बार जो चुनाव होगा, वोट गिराने जाते हैं ना, वोट गिराएंगे तो किसको किसको गिराएंगे वोट?
तऽ कैंडिडेट
तो बहुमत होगा वही ना मतलब।
कैंडिडेटे न जानेगा कि कौन हमारा पहचान है लोग है ओकरे न हम ओकरा धरेंगे।
कैंडिडेट अगर हम जिताएंगे, आप वोट करेंगे तभी कैंडिडेट बनेंगे।
तब
हम आप वोट करेंगे, अच्छा आदमी को जिताएंगे तो अच्छा आदमी कैंडिडेट बनेंगे, खराब आदमी को वोट देंगे तो खराब आदमी।
ई जितना
तो आपके नज़र में अच्छा आदमी, अच्छा पार्टी कौन लगता है?
अच्छा पार्टी तो हमरा तो यहाँ पानी आर आता है अच्छा पार्टी कौन लगेगा? हाँ
वोट गिरा वोट गिराइएगा कि नहीं गिराइएगा?
तो गिराएंगे ना तो अब कोनो में गिराएंगे तो गिराएंगे ना।
हाँ, तो कोनो में तो आपको बढ़िया पार्टी कौन लगता है? मोदी जी का पार्टी है, मतलब भाजपा है, जदयू है, कांग्रेस है, राजद है, तो आप किसको पसंद करते हैं?
जे पसंद कर जे हमरा सामनामे खड़ा होतै वएह ने पसंद करबै। हमे तऽ पहिले जानबे नहि करै छियै कोन कोन मुखिया या कोन सरपञ्च बनलै।
अभी विधायक जी का चुनाव है, मुखिया सरपंच का नहीं है। अभी विधायक जी का चुनाव है और देख रहे हैं लालटेन छाप है, तीर छाप है, घर छाप है और आपको बहुत सारे मतलब लोकल भी आते हैं, निर्दलीय उम्मीदवार आते हैं, तो आपके हिसाब से कौन छाप वाला बढ़िया है?
फला फलेद एरिया में जानते हैं फलेद एरिया में सौंसे दुनिया लाश लोग जिया। आ वो ओहि पार के लोग इधर इधर देखा ओहि समय में कि केना डुम्बा या नहीं डुम्बा। कोई हमको खाना तो दिया कि कि पैसो दिया कि कि रुपो दिया ओकरा।
तो भैया वोट गिराइएगा तो हमारे कहने का मतलब है वोट गिराइएगा कि नहीं गिराइएगा?
वोट तो गिरेबे करेंगे।
वोट गिराएंगे तो एक वोट एक मत मतलब बहुत कीमती है, तो किसको देंगे?
अलौली पंचायत में गिरेंगे तो वोट गिराएंगे ना।
हाँ, तो किसको गिराएंगे वोट?
गिराएंगे से वो वो समय आएगा तब गिराएंगे।
तो समय तो तीन तारीख को समय है, तीन तारीख को समय है।
पता तीन तारीख
आप जब बोलिएगा नहीं, अच्छा नेता चुनिएगा नहीं तो विकास क्या होगा बाबा जी का?
हमें तो फलेबे एरिया में तो चुनेंगे केकरा चुनेंगे केकरा अपने भरोसा चुनेंगे।
जकरा बहुमत होतै भैया ओकरा देतै। आ बात के छोड़िए, जकरा बहुमत होतै ओकरा देतै।
हाँ।
ठीक है।